काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने क्वेश्चंस किए थे कि सर लास्ट वर्डिक्ट जो है कब आएगा इस केस का, तो मैंने उन्हें ये एक्सप्लेन किया था कि हॉलीडेज़ जल्द ही स्टार्ट होंगी हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश में, तो उससे पहले पहले यानी कि विद इन वीक ये सब कुछ हमें देखने को मिल जाएगा। तो आज है इकतीस दिसंबर 2021 और नए साल का तोहफ़ा जो है ये उच्च न्यायालय ने हमें दे दिया है। हालांकि जो आप कह सकते हैं लिखित रूप से अभी अपडेट नहीं हुआ है क्योंकि उसमें टाइम लगता है। अगर हम सोच रहे हैं कि ये सब कुछ ऐसे जैसे हम बोल रहे हैं वैसे ही हो जाएगा, तो ये दोस्तों कानूनी सारी कार्रवाइयाँ हैं, बहुत समय लगता है, बहुत बारीकी से सब कुछ देखा जाता है। लेकिन जो भी आपके नॉर्मली क्वेश्चंस हैं उनके बारे में देखते हैं। सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन देना इंपॉर्टेंट होता है किसी भी मुद्दे की। आठ सौ सैंतालीस क्या है? आठ सौ सैंतालीस में दोस्तों सेम क्या मांगा गया था, टेन प्लस टू होनी चाहिए और साथ में एक साल का या फिर जो भी है डिप्लोमा होना चाहिए कंप्यूटर का। तो इस केस में क्या था, किसी के पास प्राइवेट इंस्टीट्यूशन का था, किसी के पास गवर्नमेंट का, लेकिन कमीशन ने ये सवाल नहीं उठाया कि आपके पास कौन सा डिप्लोमा है, कोई भी चलेगा, ठीक है। लेकिन पाँच सौ छप्पन जैसे ही आया, इसमें देखा गया कि आर एंड पी बनाए गए, एक साल का डिप्लोमा हो कंप्यूटर का, टेन प्लस टू हो, और ये डिप्लोमा जो है रिकॉग्नाइज्ड जो कोई भी इंस्टीट्यूशन है उससे होना चाहिए। ऐसे नहीं कि कोई भी गली नुक्कड़ का कोई भी कंप्यूटर इंस्टीट्यूशन आया और वहाँ से डिप्लोमा लिया पैसे देख के या फिर जो भी है और हो गया। तो ऐसे में पाँच सौ छप्पन में काफ़ी सारे अभ्यर्थी बाहर हो गए। हालांकि उन अभ्यर्थियों का भी कोई इसमें कसूर नहीं है, अगर किसी इंस्टीट्यूशन से उन्होंने मेहनत करके कोई डिप्लोमा लिया, बाद में उन्हें पता चला कि वो इंस्टीट्यूशन जो है रिकॉग्नाइज है ही नहीं, तो इसमें इनकी भी कोई गलती नहीं है। तो इसी के चलते 817 जो है इसमें थोड़ी सी हमें बाधा देखने को मिली। तो अब दोस्तों ये तो क्लियर हो गया, चार सौ सैंतालीस वालों को कोई कुछ नहीं बोलेगा अब, क्योंकि आर एंड पी उस टाइम क्या थे उन्हीं के अकॉर्डिंग इन्होंने नौकरी हासिल करी थी। पाँच सौ छप्पन में बोला जा रहा है हायर एजुकेशन जो है, जैसे कि एक साल का डिप्लोमा मांगा गया है एंड सो ऑन, तो अगर तीन साल किसी ने कंप्यूटर पढ़ा है, चार साल, पाँच साल, तो वो भी एलिजिबल हैं, ऐसा नहीं होगा। तो हायर एजुकेशन वाले बाहर होंगे पाँच सौ छप्पन से। रिवाइज्ड दोबारा फिर से मेरिट लिस्ट हमें देखने को मिल सकती है। लेकिन 817 में ज़्यादा क्वेश्चन ये है कि क्या कटौती होगी वैकेंसीज़ की? तो दोस्तों मुझे लगता है कटौती नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि आर एंड पी जो हैं उन्हीं के अकॉर्डिंग 817 में आ, सारी आ, सारा प्रोसीजर चल रहा था। और कमीशन ने ये रिसीव किया था गवर्नमेंट से कि वैकेंसीज खाली हैं तो उन्हें भरना है। तो कमीशन ने तो अपने हिसाब से पूरी प्रोसेस अच्छे से फॉलो की थी उन वैकेंसीज़ को भरने के लिए। तो मुझे नहीं लगता कि कटौती होगी इन वैकेंसीज़ में। तो 817 के हक में ये फैसला हो सकता है। बाकी सर्वोपरि कौन है? High court of Himachal Pradesh. कोई फालतू की टिप्पणी मैं नहीं करूंगा कि ऐसा होगा वैसा होगा। ये तो टोटली हम यही देखेंगे कि high court of Himachal Pradesh जो है इसकी क्या यहाँ पे स्टेटमेंट आती है और लिखित रूप से हमें क्या देखने को मिलता है। शाम तक बहुत जल्द आपको मिल जाएगा ये सब कुछ। तो हो सकता है मैं उसके ऊपर वीडियो भी बना दूं। अगर वीडियो ना बनाऊं तो आप जुड़े रहना, TELEGRAM के साथ जुड़े रहना, वहाँ पे मैं अपलोड कर दूंगा इस स्टेटमेंट को, या फिर व्हाट्सएप के थ्रू। तो आप जुड़े रहो, व्हाट्सएप नंबर आपके पास है ऑलरेडी हमारा, तो आप कोशिश करें सिर्फ इम्पोर्टेंट मैसेजेस हों। फाइनली 817 जो एस्पिरेंट्स हैं उन्होंने भी काफ़ी संघर्ष किया है, 556 वालों ने भी काफ़ी संघर्ष किया है। तो मैं तो यही चाहता हूं कि इन दोनों के अच्छा हो, 817 भी और 556 भी, किसी को ज़्यादा परेशानी ना आए, क्योंकि हर किसी ने मेहनत की होती है अपने लेवल पर। और रही बात ये कटौती वैकेंसीज़ की, तो ये मुझे नहीं लगता पर्सनली कि कटौती होगी, क्योंकि सारा प्रोसीजर फॉलो किया हुआ है कमीशन ने भी और जो भी है। अब दोस्तों स्टे जो है हट चुकी है, स्टे हट चुकी है मतलब टाइपिंग स्टार्ट होगी। टाइपिंग स्टार्ट होगी, इसका मतलब क्या है कि आपको दिन रात अब टाइपिंग करनी है। ऐसा ना हो कि दो तीन महीने चार महीने जो फंसा ये फैसला जो है फंसा, तो उसमें आप रिदम आप खो बैठे। टाइपिंग जो स्पीड आपकी तीस चालीस थी अब वो दस ही रह गई है। तो अब जितना जल्दी हो सके टाइपिंग स्टार्ट करो, मेहनत करो और कामयाबी हासिल करिए। बाकी व्हाट्सएप नंबर्स हमने प्रोवाइड किए हैं, पूरी फैसिलिटीज़ आपको दे रहे हैं, काफ़ी मेहनत करते हैं आप सभी के लिए, तो ज़रूर मैसेज करिए और इस मैसेज को आगे से आगे ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है, पॉजिटिविटी जो है आगे से आगे फैलनी चाहिए। नेगेटिविटी कहीं भी आप ना लो, ठीक है। किसी भी सोशल मीडिया के ऊपर अगर फालतू कोई ऐसा वैसा किसी का सुन रहे हैं कि हमें पता चला है कि ऐसा होने वाला है, हमें पता चला है ऐसा होने वाला है, नहीं। जो high court of Himachal Pradesh है उसका फैसला सर्वोपरि होगा, उसका वेट करो। इसने ये बोला, उसने वो बोला, उसको भूल जाओ, ठीक है। तो 817 वालों के हित में भी आएगा, पाँच सौ छप्पन वालों के हित में भी आएगा, ज़्यादा परेशान नहीं होना है। तो आप बस वेट करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय हिमाचल।